फ्रेंड्स welcome. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज के रीडिंग में हम चेक कर रहे हैं कि आज के दिन की आप दोनों की एनर्जीज क्या हैं। रीडिंग timeless है फ्रेंड्स, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। जनरल है, कलेक्टिव है, सभी साइंस के लिए है, तो जितनी रेजोनेट करे उतनी रखें एंड बची हुई को जाने दें। सो, हम रेंडमली कुछ कार्ड्स निकाल रहे हैं आपके लिए और आपके पर्सन के लिए कि आज के दिन आप दोनों की करंट एनर्जीज क्या रहेंगी। First card for you success है, सेकंड है इनोसेंस। मैं आज के दिन की आपकी energy जो रीड कर पा रही हूँ, इस रिश्ते के बारे में आप सोचोगे तो ज़रूर, लेकिन मैक्सिमम फोकस जो है खुद की लाइफ पे करोगे, खुद के करियर पे करोगे, खुद की इम्प्रूवमेंट पे करोगे। कुछ काम आपके जो बहुत टाइम से रुके हुए हैं, हो सकता है उन पे आप आगे बढ़ो और उनको पूरा करने की कोशिश करो। साथ ही अगर इस रिश्ते को लेकर बात की जाए तो इस रिश्ते की सक्सेस की आप दुआएं मांगोगे एंड हो सकता है मैनिफेस्टेशन भी करो, लेकिन बहुत ज़्यादा एनर्जीज देते हुए इस कनेक्शन को आप नहीं दिखाई देते। मैक्सिमम फोकस आपका खुद के लाइफ पे होगा, क्योंकि इस पर्सन ने, जो भी आपके पर्सन है, जाने अनजाने जो आपको हर्ट किया है, आज के दिन आप चाहोगे एक स्टेप बैक लेना और खुद के लाइफ पे फोकस करना। अब आपके पर्सन की एनर्जीज क्या हैं? पास्ट लाइफ, जहां आप एक स्टेप पीछे लोगे वहीं आपके पर्सन को आपकी अहमियत का पता लगेगा। उन्हें ये रियलाइजेशन होगा कि आप उनके लिए कितने इंपॉर्टेंट हो और अगर आप उनकी लाइफ से चले गए तो उनकी लाइफ से जैसे सब कुछ चला जाएगा। रीबर्थ का कार्ड, वो थिंग्स को दोबारा बेटर करने की कोशिश करेंगे या फिर बेटर करने के बारे में सोचेंगे। ये सोचेंगे कि कैसे सब कुछ ठीक किया जा सकता है, कैसे होगा, कब तक होगा, उस पर स्ट्रैटेजी बनाएंगे। और आप दोनों के रिश्ते में एक नई शुरुआत या तो वो आज के दिन करेंगे या फिर कुछ प्लान करेंगे और आपको कुछ जेस्चर मिलेगा कि हाँ, वो अब इस रिश्ते को लेकर पॉजिटिव हो रहे हैं, एक नई शुरुआत चाहते हैं, इस रिश्ते में लॉन्ग टर्म कनेक्शन चाहते हैं, रीग्रोथ चाहते हैं, रीबर्थ चाहते हैं और सब कुछ ठीक कर देना चाहते हैं। ये आज के दिन की आप दोनों की energy है। वहीं आपके पर्सन मैं देख पा रही हूँ कि जब आप एक स्टेप पीछे लोगे या आप उनको energy सेंड नहीं करोगे अपनी, तो वो काफ़ी ना सफोकेटेड फील करेंगे, सैड फील करेंगे। उन्हें ऐसा लगेगा कि कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है ये बंदा या फिर ये बंदी को कोई और पसंद आ गया है या फिर मुझे छोड़ के चला जाएगा या चला चली जाएगी। और उन्हें ये भी लग सकता है कि उनकी लापरवाहियों की वजह से ऐसा ना हो कि आप उनके ओवर किसी और को चूज़ कर लें, तो वो आपके लिए बहुत इमोशनल होंगे और आप दोनों के बेहतरीन फ्यूचर के बारे में सोच सकते हैं। अब मैं लास्ट कार्ड निकालती हूँ आप दोनों की म्यूचुअल energy का, ट्रैवलिंग। आप दोनों ही काफ़ी अकेला महसूस करोगे, आप दोनों ही तन्हा महसूस करोगे। आप दोनों को ज़िंदगी जो है बड़ी बोझल बोझल लगेगी और लगेगा कि लाइफ में कब तक ऐसे अकेले जीना होगा। काश आप दोनों टुगेदर हों और आप दोनों एक दूसरे के साथ लाइफ स्पेंड करें। आप दोनों ही एक नई शुरुआत के बारे में सोचोगे, आप दोनों ही एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करने के बारे में सोचोगे, एक दूसरे के साथ एंगेज होने के बारे में सोचोगे या एक दूसरे के साथ रीयूनाइट होने के बारे में सोचोगे। ऐसी वाइब्रेशंस आप दोनों के मन में रहेंगी और आप दोनों के लिए, आप दोनों के मन में एक दूसरे के लिए रोमांटिक थॉट्स भी मुझे दिखाई दे रहे हैं।
Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Pisces, Scorpio, Aries, Leo, Sag सभी जोडियक साइंस यहाँ पर अवेलेबल हैं। Thank you so much for watching. Have a good day.